Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको Blouse की बैक नेक डिज़ाइन शेयर करूंगी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बैक पार्ट की लेंथ लेंगे। लेंथ मैंने यहाँ पे 15 इंच लिया हुआ है। तैयार Blouse हमारा 14 इंच का रहेगा। चेस्ट मैंने यहाँ से 11.5 इंच लिया हुआ है और शोल्डर मैंने यहाँ से 5.5 इंच लिया हुआ है। इसके बाद मैंने आर्म होल 6 इंच लिया है इस तरह से और 1.5 इंच की गोलाई दे दी है आर्म होल की। यहाँ से हमें नेक विड्थ लेना है, तो नेक विड्थ हमने यहाँ से 2.5 इंच रखा हुआ है और नेक का लेंथ है 9.5 इंच। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लेंथ रख सकते हैं। इसके बाद हमें गले की गोलाई देनी है, तो बिल्कुल अच्छे से हमें यहाँ पे इस तरह से गले का शेप दे देना है और अब हम इसे कट कर देंगे। बिल्कुल गोलाई से हमें यहाँ पे इसे कट करना है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं जिस तरह से मैं यहाँ पे इसे कट कर रही हूँ, सेम उसी तरह से आपको भी कट कर देना है। और ओपन करने के बाद ये देखिए गले का लुक कैसा आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, गले की फिनिशिंग देंगे। तो गले की फिनिशिंग देने के लिए मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की उरेब में पट्टी कट की हुई है, 1.5 इंच के आसपास है पट्टी की विड्थ और इसे मैंने इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया हुआ है। और डबल फोल्ड करने के बाद हमें गले के साइड में लगाना है इसे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने हाफ इंच का मार्जिन देते हुए इसे बिल्कुल अच्छे से पूरे नेक में स्टिच लगा देना है। तो इससे हम पाइपिंग बनाएंगे, तो बिल्कुल ही अच्छे से फिनिशिंग के साथ लगाएंगे, बिल्कुल बराबर से सिलते जाएंगे और पूरे नेक में हम इसे सिलाई लगा करके कंप्लीट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे कंप्लीट कर दिया हुआ है स्टिच करके, और जो भी एक्स्ट्रा पट्टी बच जाती है उसे हम कट करके निकाल देंगे और इस साइड से भी छांट लेंगे पट्टी को। अब हम इसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए आपको जितनी पतली पाइपिंग चाहिए उस तरह से आप पतली पाइपिंग बना सकते हैं। तो ये देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और पतली सी पाइपिंग निकालते हुए हम पूरे नेक में सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें एक पैर की मार्जिन देते हुए सिलाई को कवर करना है, जिससे कि इसका लुक बहुत ही अच्छा है। बिल्कुल हमें पाइपिंग पे सटा करके सिलाई नहीं देना है और आपको जितनी अच्छी पाइपिंग यहाँ पे बनेगी उतना अच्छा लुक आएगा गले का। तो ध्यान दे, पाइपिंग हमारा बराबर होना चाहिए पूरे नेक में। और इस तरह से पाइपिंग बनाना बहुत ही आसान हो जाता है और इसमें ये बिना डोरी वाली पाइपिंग है।
तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे कंप्लीट कर लिया हुआ है। इसके बाद हम बैक पार्ट की टक्स देंगे। तो दोनों साइड में हमें टक्स देना है हाफ हाफ इंच का और इसे ऊपर की तरफ चार से पाँच इंच तक लेना है और इस तरह से दोनों साइड से हम इसे अच्छे से डबल स्टिच लगाएंगे ताकि जो सिलाई है वो जल्दी से हमारा ख़राब ना हो। और इसके बाद अब हम वन इंच इस तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे वन इंच का हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ था, इसीलिए मैंने यहाँ पे इसे इस तरह से फोल्ड कर दिया हुआ है और स्टिच लगा दिया हुआ है। आप चाहे तो नीचे पट्टी भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरह से कॉन्ट्रास्ट कलर में फैब्रिक लिया हुआ है और ट्रायंगल शेप में इसे मैंने फोल्ड करके सिलाई लगा लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और इस तरह से यहाँ पे हम रखेंगे, बिल्कुल सेंटर से एक मार्क कर लेंगे और मार्क को टच करते हुए हमें कॉर्नर को सिलाई करना है। और इसके साइड में भी हम एक सिलाई लगा देंगे और अपोजिट साइड में भी हम इसे इसी तरह से डिजाइन बनाएंगे, बिल्कुल अच्छे से बराबर में दोनों को रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हम इसे अच्छे से डेकोरेट करने के लिए इस तरह से पिंक कलर में मैंने लेस लिया हुआ है और लेस को इस तरह से नेक के साइड में लेंगे और सिलाई लगाएंगे। और इसके बाद मैंने जो डिज़ाइन बनाया है उसे कवर करते हुए डिज़ाइन के ऊपर से लेस को घुमाते हुए हमें सिलाई लगाना है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे लेस लगा लेना है पूरे डिजाइन के साइड साइड में और बिल्कुल ही अच्छे से आपको लगाना है फ्रेंड्स, जिससे कि ये जो डिजाइन है उसकी जो स्टिचिंग है वो कवर हो जाए और डिजाइन के साइड में फैब्रिक भी ना दिखे, इस बात का आप ध्यान दें। और इस तरह से पूरे नेक में हमें इसे स्टिच लगा लेना है। इसके बाद हमें लेस के दोनों साइड से अच्छे से सिलाई लगा लेना है। कॉर्नर में हमें सुई को अंदर की तरफ रखते हुए ही सिलाई लगानी है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने लेस लगा लिया हुआ है। अब हम डिजाइन को डेकोरेट करने के लिए इस तरह से गोल्डन कलर की मोती लेंगे और मोती को डिजाइन के सेंटर में लगाएंगे, अटैच करते हुए दोनों डिजाइन को अटैच करते हुए हम सेंटर में इसे लगा लेंगे। और इसी तरह से हमें जो भी डिजाइन बनाए हैं उसमें इस तरह से मोती को अटैच करते जाएंगे।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने थ्री डिजाइन बनाए, तो यहाँ पे इस तरह से थ्री स्टोन लगा दिए हुए हैं और ये जो हमारा Blouse design है वो कंप्लीट हो गया है। तो देखा फ्रेंड्स, कितना आसान है इस Blouse को बनाना और बनने के बाद इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है। तो आप इस तरीके को ज़रूर ट्राई करें। और आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.